नमस्कार, मैं vishnu sharma आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की स्टोरी जितनी अच्छी है उससे भी ज़्यादा अच्छी आज आपको इसकी वोकेबलरी लगने वाली है, क्योंकि बहुत से लोगों ने कमेंट किया था और करते भी हमेशा कि सर आप थोड़े से एडवांस लेवल की जो वोकेबलरी वाली है वो स्टोरी लाई है। तो आज जो एडवांस लेवल की वोकेबलरी है वो आपको देखने को मिलेगी। बहुत सारे यहाँ पे आपको एडवांस लेवल की वोकेबलरी यानी कि थोड़े सी हम बोल सकते हैं हार्ड, जो आपने नहीं सुना हो, जो आपने, आपने बहुत कम यूज़ किया हो, ऐसी आपको वोकेबलरी मिलने वाली है। तो कॉपी पेन हमेशा की तरह आप लोग लेके रखें, ताकि जब भी मैं आपको वर्ड्स बताऊं या जो भी आपको समझ नहीं आए वहाँ पे आप लोग उसे लिख लीजिए। उसका सही प्रोनाउंसिएशन, सही उच्चारण आपको बताने वाला हूँ, उसे आप लिख लेंगे और उसकी मीनिंग भी बताने वाला हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की स्टोरी का टाइटल है व्हेन द स्टॉर्म कम्स। जब द स्टॉर्म है ना, स्टॉर्म ऐसे बोलते हैं, स्टॉर्म यानी क्या होता है, आंधी या तूफान। कम्स आता है या आती है, आंधी आती तूफान आता है, ऐसे हो जाएगा। जब तूफान आता है तो यहाँ पे देखिए कम्स क्यों लिखा हुआ है, कम यानी आना होता है, एस लगा हुआ है, तो समझ जाइए present simple tense का सेंटेंस है ये। ता है, ती है, ते है, क्योंकि जो स्टॉर्म है वो थर्ड पर्सन मानेंगे इसे हम, ठीक है। तो वहां पे एस या एस लगता है, ही सी इट या किसी का नेम या थर्ड पर्सन के साथ हम एस या एस लगाते हैं सब्जेक्ट के साथ। यहीं पे I come, you come, they come ऐसे हो जाता है यदि आप वहां पे आई यू वी दे का यूज करते तो क्लियर है। लेकिन वो भी present simple tense ही होता है, सब्जेक्ट के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, बट इसमें ऐसे ये जुड़ जाता है। क्लियर हो गया। जब तूफान आता है, देखिए टाइटल ही बहुत इंटरेस्टिंग है, क्या हुआ कैसे हुआ तूफान आता है। तो there were many fisherman who lived near a sea. There were, were यानी थे, देयर वहां थे ऐसे नहीं बोलेंगे, क्योंकि देखिए सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब लिखा, सॉरी सीधा हेल्पिंग वर्ब लिखा गया, उसके पहले देयर है, तो यहाँ पे वहां थे ऐसे यूज नहीं होगा। देयर का यूज हम केवल इंट्रोडक्टिव वर्ड के रूप में यूज कर रहे हैं। जब कोई सब्जेक्ट नहीं होता तो हम देयर का यूज करते हैं, ठीक है। और जहाँ पे सब्जेक्ट लिखा हो उसके पहले देयर लिखा हो या बीच में लिखा हो या एंड में, तो आप समझ जाइए देयर यानी वहाँ। क्लियर हो गया। पहले देखिए कितनी चीज़ समझने वाली यहीं पे क्लियर हो गया। तो देयर पढ़ेंगे, इसका मीनिंग यहाँ पे नहीं निकालेंगे। वर यानी थे, मेनी फिशरमैन यानी बहुत से मछुआरे थे, हु जो लिव्ड रहते थे, लिव का सेकंड लिव्ड रहते थे, past simple tense, near a sea, एक अ सी यानी होता है समुद्र बोलेंगे उसे, क्लियर है। तो समुद्र के किनारे, सॉरी समुद्र के पास रहते थे। जो, हु यानी कौन भी होता है, जो भी होते हैं। तो यहाँ तक देखिए, एक हमने यहाँ तक बस अभी रीड किया, लेकिन कितनी सारी चीज़ें हमको यहाँ पे सीखने को मिला। present simple tense का हमने यूज़ सीखा, देयर इंट्रोडक्टिव वर्ड का यूज़ सीखा हमने, पास्ट सिंपल tense का यूज़ सीखा। तो बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसे ही स्टोरी में आगे भी देखने को मिलेगी। क्लियर हो गया यहाँ पर कि बहुत से मछुआरे थे जो समुद्र के पास रहते थे।
They went to the sea daily, they यानी वे, वेंट जाते थे, गो वेंट गॉन तो हम सेकंड फॉर्म वेंट का यूज करेंगे। दे वेंट वे जाते थे, टू कहाँ जाते थे, किसके पास जाते थे, तो टू प्रेपोजिशन लगाते, द सी यानी समुद्र में जाते थे, डेली यानी रोज, इन देयर बोट्स, इन यानी में, देयर यानी उनके, अपने, दोनों के लिए देयर का यूज करते हैं। बोट्स यानी होता है नाव में, अपने नाव में रोज समुद्र जाते थे। To catch fish, to catch यानी पकड़ने के लिए, फिश यानी मछली, मछलियां पकड़ने के लिए जाते थे। तो फिश एक मछली को बोलते हैं, फिश प्लूरल भी फिश होता है, सिंगुलर भी फिश होता है। तो ध्यान देंगे फिश में बहुत सारे फिशेस ऐसे बोल देते हैं, बट फिश में दोनों आ जाते हैं, एक मछली और बहुत सारी मछली। फिश मछलियां पकड़ने अपने नाव में रोज समुद्र पर जाते थे। Catching fish from the sea यानी कि कैचिंग यानी पकड़कर, फिश यानी मछली, फ्रॉम द सी समुद्र से मछलियां पकड़कर, एंड सेलिंग देम और उन्हें बेचकर, इन द मार्केट यानी बाजार में बेचकर, was their source of livelihood, was यानी था, देयर यानी उनका, सोर्स ऑफ लाइवलीहुड, लाइवलीहुड का मतलब होती है आजीविका, हम बोलते हैं रोटी कपड़ा मकान, उसे लाइवलीहुड कहते हैं। सोर्स यानी था उनका स्रोत, माध्यम है ना, स्रोत कहते हैं। तो उनकी जो जीविका आजीविका का स्रोत क्या था, यही जो मछलियां पकड़ के लाता था और लाते थे और बेचते थे, तो वही उनकी आजीविका थी। One of the fisherman had two young sons, यानी मछुआरे में से एक, वन ऑफ द उनमें से एक, किनमें से एक, फिशरमैन यानी मछुआरों में से एक। देखिए एम ई एन मैन का यूज किया गया है, यानी कि बहुत सारे आदमी हैं, तो एक से ज्यादा आदमी में M A M E N man लिखते हैं। केवल एक आदमी फिशरमैन तो एम ए एन हो जाता है, एक मछुआरा, और मैन हो गया तो बहुत सारे मछुआरे। तो मछुआरों में से एक का हेड यानी था, है ना, टू यंग सन्स यानी दो छोटे बच्चे थे। यंग यानी वैसे तो नौजवान भी होता है, लेकिन हम यहाँ पे यंग यानी छोटा भी होता है, ठीक है। तो उनके दो छोटे बच्चे थे, बेटे थे, सन्स यानी बेटे थे। नेम, नेम यानी नामक या नाम का, अन्ना एंड नन्हा, अन्ना और नन्हा नाम के दो बेटे थे। The sons use to play near the sea, the sons यानी बेटे, यूज टू, यूज टू का हम यूज कब करते हैं, जब पास की कोई आदतें बताते हैं कि ऐसे किया करते थे, खेला करते थे, दौड़ा करते थे, गाया करते थे, क्रिकेट खेला करते थे, तो हम यूज टू और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखते हैं। यूज टू प्ले खेला करते थे, यूज टू सिंग गाया करते थे, ऐसे यूज, ठीक है। तो वो खेलते थे नियर यानी पास में, द सी समुद्र के, सी शोर ऐसे लिखा, तो इसका मतलब समुद्र तट को सी शोर कहा जाता है, समुद्र के किनारे को। एंड कलेक्ट और इकट्ठा करते थे, ठीक है। सी सेल्स, सी सेल्स यानी जो होता है ना सीपी कॉर्डिया, उसे सी सेल्स कहा जाता है। फ्रॉम द बीच, बीच यानी जो बीच यानी क्या होता है, जो समुद्र के किनारे को हम उसे बीच कहते हैं, है ना, आप सभी जानते हैं, समुद्र तट उसे बीच कहा जाता है।
And give it to their mother, और गिव देते हैं ना उसे, क्या करते थे, देते थे, इट यानी उसे, टू देयर मदर, और अपनी माँ को दे देते थे। Their mother made different toys from the shells. Their mother यानी उनकी माँ, मेड बनाती थी, मेक का सेकंड मेड, डिफरेंट यानी विभिन्न अलग अलग प्रकार के टॉयज खिलौने, फ्रॉम यानी से, द सेल्स यानी सीपियों से, कौड़ियों से उनकी माँ अलग अलग प्रकार की खिलौने बनाती थी। तो बच्चे हमेशा खेला करते थे समुद्र के तट पर और सीपी इकट्ठा करते थे, तो माँ खिलौना बनाती थी। This was the extra income of the family. This was ये था, एक्स्ट्रा इनकम यानी कि अतिरिक्त कमाई, यानी इनकम यानी कि आय, जो अतिरिक्त आय था, जो एक्स्ट्रा इनकम होती थी ऑफ द फैमिली, परिवार का एक्स्ट्रा इनकम था, यानी जो भी मछली बेचकर कमाते थे वो तो इनकम था ही, और ये सीपी से भी जो टॉय बनाती थी वो अलग इनकम था। वंस एक बार, cyclonic weather was forecast. Cyclonic ये भी आप नोट कर लीजिए, साइक्लोनिक का मतलब क्या होता है, इसका चक्रवाती या फिर तूफानी, उसे साइक्लोनिक कहते हैं। सी के साथ वाई हो, आई हो, है ना, या ई हो, तो हम ज्यादातर सी का स, स उच्चारण करते हैं। साइक्लोनिक वेदर तूफानी मौसम, वॉज यानी था, फोरकास्ट इसे भी लिख लीजिए। फोरकास्ट का मतलब होता है पूर्वानुमान, पहले से अनुमान लगाने को फोरकास्ट बोलते हैं। तो एक बार पूर्वानुमान लगाया गया कि मौसम कैसे था, तूफानी था। एंड द फिशरमैन और मछुआरे, वर एडवाइज्ड यानी सलाह दी गई थी, टू लीव यानी छोड़ने की, द, ये भी आप नोट कर लेंगे, ये भी आपका नया वर्ड है लिडरल, इसे टी लिखा लेकिन ड लिडरल ऐसे पढ़ेंगे इसे आप, और कोई ओ लिखा तो ओ लिडोरल ऐसे नहीं, लिडरल लिख लीजिए। लिडरल यानी क्या होता है, लिडरल एरियाज यानी कि समुद्र तट, समुद्र तट, तट को लिडरल एरियाज कहते हैं। उन्हें एडवाइस दिया गया कि जो समुद्री तट है, समुद्री है ना क्षेत्र है, उसे छोड़ने का। And go to some safe place, और जाने का, सम यानी है ना कुछ या कोई, सेफ प्लेस सुरक्षित जगह में, किसी सुरक्षित स्थान पे जाने का उन्हें सलाह दी गई। They had been warned, they had been warned यानी उन्हें, वार्न यानी हम बोलते हैं कि चेतावनी जिसे कहा जाता है, ठीक है, तो उन्हें क्या किया गया, सलाह, उन्हें चेतावनी दी गई थी, हैड बीन दी गई थी, चेतावनी दी गई थी दैट की the storm could prove to be, the storm, storm यानी क्या होता है, वही तूफान, कुड हो सकता था, प्रूव, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या होता है, साबित करना बोलते हैं ना, वैसे यहाँ पे सॉरी प्रूव है ना, वी ई भी लिखा हुआ है, देखिए प्रूव, प्रूव यानी क्या होता है, साबित करना, तो साबित हो सकती थी, टू बी यानी होना, ठीक है। यहां पर भी आप नया वर्ड नोट कर लेंगे, डेवेस्टेटिंग, क्या लिखा हुआ है, डेवेस्टेटिंग, हम भयानक खतरनाक, उसे हम डेवेस्टेटिंग कहते हैं। क्लियर हो गया यहां तक के पूरा आपको, कि उन्हें चेतावनी दी गई थी कि जो स्टॉर्म है, तूफान है, वो भयानक साबित हो सकती थी।
ऑल द फिशरमैन, सभी मछुआरे ने, ठीक है, क्या किया देखिए, वेकेटेड, वेकेटेड ये भी नोट कर लीजिए, मैंने जो जो इंपॉर्टेंट वर्ड है उसे आप देखेंगे अंडरलाइन कर लिए। वेकेटेड का मतलब होता है खाली कर देना, बोलते हैं ना वेकेंट, खाली, तो उसे हम वेकेटेड सेकेंड फॉर्म है, खाली कर दिया। देयर हाउसेस, अपने घरों को, मछुआरों ने अपने घर खाली कर दिया। एंड वेंट, और गए, गो वेंट गॉन, तो वेंट का यूज करेंगे टू अदर प्लेसेस, अन्य स्थानों पर गए। फॉर सेफ्टी, फॉर सेफ्टी यानी क्या होता है, सुरक्षा के लिए, ऑफ their lives, है ना, अपने जिंदगी को। तो यहाँ पे हम बोलते हैं ना लाइफ्स यानी होता है जिंदगी, अपने जान की सुरक्षा के लिए अपने घर से, है ना, घर को उन्होंने खाली कर दिया और दूसरे स्थान चले गए। विद इन फ्यू आवर्स, है ना, विद इन यानी के भीतर, के अंदर, फ्यू आवर्स, आवर्स पढ़ेंगे, आवर्स नहीं पढ़ेंगे, ऐसा साइलेंट होता है। तो कुछ घंटों के अंदर a heavy storm struck the coastal region. Heavy storm यानी कि एक भारी तूफान, स्ट्रक, स्ट्रक यानी क्या होता है, चोट पहुंचाना, उसे हम स्ट्रक कहते हैं। द कोस्टल रीजन, अब यहां पर फिर देखिए कोस्टल रीजन का मतलब भी तटीय क्षेत्र, तो एक जो जोरदार तूफान है ना, तो उसने क्या किया, हमला कर दिया, स्ट्रक कर दिया, चोटिल कर दिया, है ना, किस पर, तटीय स्थान पर। भयंकर तूफान आ गया, तो हम इसे स्ट्रक का यूज करते हैं। कुछ ही घंटों में तटीय क्षेत्र में भयंकर तूफान आ गया। The sea had become very rough, the sea समुद्र, हैड बिकम हो गया था, हैड के साथ बिकम का थर्ड फॉर्म, तो भाई बिकम का सेकंड फॉर्म बिकेम होता है, थर्ड फॉर्म भी बिकम होता है, जैसे कम केम कम होता है ना, वैसे ही बिकम होता है, ठीक है, तो थर्ड फॉर्म है। तो हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म पास्ट परफेक्ट है, दिया था, लिया था, चुका था, चुकी थी। The sea had become very rough, यानी समुद्र बहुत उग्र हो चुका था, रफ यानी बहुत उग्र हो जाना, बहुत भयानक हो जाना। And the waves were rising very high, और द वेव्स यानी होती जो उसकी लहरें, वर राइजिंग यानी उठ रही थी, राइज यानी उठना, वर के साथ वाज वर के साथ एनजी फॉर्म वर्ब में तो रहा था, रही थी, ऐसे यूज करते हैं। तो उठ रही थी, क्या, जो लहरें उठ रही थी, वेरी हाई बहुत ऊंची, एज इफ, एज इफ यानी मानो, द एंग्री सी वॉज यानी कि जो एंग्री सी यानी क्या होता है, जो क्रोधित समुद्र, क्रोधित समुद्र है ना, वॉज लोलिंग, तो वॉज लोलिंग, लोलिंग यानी क्या होता है, जीभ निकाल के चिढ़ाना, उसे लोलिंग बोलते हैं। इट्स टंग यानी अपनी जीभ निकाल कर चिढ़ा रहा था, है ना, ऐसे बोलेंगे पास्ट कंटिन्यूअस tense. टू, यहाँ पर भी देखिए लोलिंग आपको पता है, जीभ निकाल के चिढ़ाना, है ना। और एक यहाँ पे नया वर्ड है, यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इसे पढ़ेंगे डिवॉवर, ठीक है। डिवॉवर का मतलब क्या होता है, नष्ट करना, निगलना, और अपनी जीभ निकाल के वो चिढ़ा रहा था। टू है ना, नष्ट करना, एवरीथिंग ऑन द अर्थ, यानी कि मानो वो क्रोधित समुद्र पृथ्वी पर सब कुछ निगलने के लिए, है ना, अपने जीभ को क्या कर रहा था, उछाल रहा था, ऐसे भी बोल सकते हैं। जीभ निकालने को लोलिंग कहते हैं। जीभ निकाल कर, यहाँ पर एक मतलब और हो सकता है, जीभ निकाल कर वो क्या कर रहा था कि समुद्र के, धरती के हर चीज को वो क्या करना, निगलना या फिर नष्ट करना चाह रहा था, निगलना चाह रहा था, ऐसे यहाँ पे यूज होगा। टू फिशरमैन, दो मछुआरे, who had not care to listen to the warning, who had not cared, यहां पर भी देखिए हैड के साथ केयर थर्ड फॉर्म का यूज किया गया, सेकंड थर्ड दोनों ही होता है। तो जिन्होंने ध्यान नहीं दिया था, केयर करना है तो परवाह करना, तो जिन्होंने परवाह नहीं किया था, ऐसे हो जाएगा किसका, to listen to the warning, यानी चेतावनी की परवाह, लिसन। तो यहाँ पे टी साइलेंट होता है, लिसन मत पढ़ेंगे, लिस्टेन ऐसे नहीं पढ़ेंगे, लिसन, टी साइलेंट होता है। क्लियर हो गया। तो दो मछुआरे जिन्होंने चेतावनी की परवाह नहीं की और एंड वेंट टू फिशिंग, मछली पकड़ने गए थे, वर वॉश्ड अवे, वर यानी थे, क्या हो गए थे, वॉश्ड अवे यानी होता है वो लोग क्या हो गए थे, बह गए थे, उसे वॉश्ड, बह गए थे, बह गए दोनों के दोनों। द हाउसेस नियर बाय यानी पास के घर, विच यानी जो या जिसे, है ना, एक और नया वर्ड लिख लीजिए, हम इसे क्या पढ़ते हैं, अकोमोडेटेड, क्या पढ़ते हैं हम इसे, देखिए आप इसे, इसे लिख लेंगे अकोमोडेटेड। अकोमोडेटेड का मतलब होता है स्थान देना, समायोजित करना। Scores of families, scores of families का मतलब होता है करोड़ों परिवार को जिसने स्थान दिया था, जिसने करोड़ों परिवार को स्थान दिया था, समायोजित किया था, ये सब लिख लीजिए। तो स्कोर्स ऑफ फैमिली करोड़ों परिवार को स्थान दिया था। वर वॉश्ड अवे, वो क्या हो गए थे, वो भी बह गए थे। In such a manner that it seemed they never existed, है ना, इन सच अ मैनर यानी इस प्रकार से, सच यानी ऐसे या इस प्रकार से, दैट की इट सीम्ड ऐसा लगता था, दे नेवर एग्जिस्टेड कि उनका कभी अस्तित्व, कभी अस्तित्व था ही नहीं। क्लियर हो गया। तो वो जो घर है ना, पास के घर जिसने करोड़ों परिवार को पनाह दी थी, वो भी बह गए और इस प्रकार से बह गए, है ना, कि लगा ही नहीं कि वहां पे कोई परिवार, ऐसा लगता ही नहीं था कि वो कभी अस्तित्व में ही थे, कोई भी नहीं था, पूरा घर भी धुल गया, बह गया। आफ्टर फोर डेज, चार दिनों के बाद, when the storm calm down, जब स्टॉर्म यानी आंधी, काम डाउन, यहां पर भी काल्म नहीं पड़ेंगे, केस साइलेंट होता है, काम डाउन का मतलब होता है शांत हुआ, है ना। चार दिन बाद जब तूफान शांत हुआ, ऑल द फिशरमैन, सभी मछुआरे, came back to their colony, came back यानी वापस आए, कम केम कम, तो हम सेकंड फॉर्म केम का यूज करेंगे, केम बैक वापस आए, टू देयर कॉलोनी अपने कॉलोनी में, दे फाउंड, उन्होंने पाया, दैट की देयर हाउसेस, उनके घर, had been destroyed, had been हो गए थे, डिस्ट्रॉयड नष्ट हो गए थे, कंप्लीटली पूरी तरीके से, बाय द बाय यानी द्वारा या से, वायलेंट स्टॉर्म, है ना। वायलेंट यानी क्या होता है, वायलेंट मतलब वही कि जिसे हम बोलते हैं हिंसक, उग्र, बेरहम आंधी से, बेरहम तूफान से पूरी तरीके से उनके जो नष्ट घर थे वो क्या हो गए थे, नष्ट हो गए थे। Seeing no sign of his house, seeing यानी देखकर, नो साइन यानी कोई भी निशान, है ना, ऑफ his house यानी अपने घर का कोई भी निशान ना देखकर, कोई भी पता ना देखकर, नन्हा स्टार्टेड क्राइंग, तो नन्हा ने स्टार्टेड शुरू किया, क्राइंग रोना शुरू किया। Anna said to his younger brother Nanha, तो अन्ना ने सेड यानी कहा अपने छोटे भाई, यंगर यानी छोटा और एल्डर यानी बड़ा, ऐसे होता है, तो अपने छोटे भाई नन्हा से कहा अन्ना ने, ब्रदर डोंट क्राई, भाई मत रो, है ना, डोंट यानी मत करो, तो डोंट का यूज करते हैं present simple tense में निगेटिव सेंटेंस, तो डू नॉट को शॉर्ट में डोंट बोल देते हैं। The sea is very cruel, the sea समुद्र, इज यानी है वेरी क्रूअल, क्रूअल यानी बहुत क्रूर है, बेरहम है। इट लुक्स ये दिखता है, लुक्स ता है ती है present simple tense, ऐसे ही लगा देखिए, सो काम बहुत शांत दिखता है, एंड अट्रैक्टिव और आकर्षक लगता है, दैट की वी लाइक टू प्ले, हमें, हम खेलना पसंद करते हैं, नियर इट इसके पास, है ना। समुद्र क्या है, बहुत क्रूर है, लेकिन ये कैसे दिखता है, बहुत ही शांत और आकर्षक दिखता है कि हमें इनके पास खेलना पसंद है। इट्स ब्लू वाटर, इट्स यानी इसका नीला पानी, अट्रैक्ट्स आकर्षित करता है, फिर ता है ती है कि एस यू लग गया है वर्ब में, यही नाउन में ऐसे एस लगता है तो आप समझ जाइए कि वो प्लूरल है, बहुत सारे ऐसे है ना, डॉग्स, चेयर्स, तो आप समझ जाइए कि वो प्लूरल है, लेकिन वर्ब्स में ऐसे एस लग गया तो ता है ती है जुड़ जाता है। तो इसका नीला पानी आकर्षित करता है अस यानी हमें, to build our houses here, to build यानी बनाने के लिए, आवर हाउसेस हमारे घरों को, हियर यानी यहाँ, तो इसके नीली पानी को आकर्षित करता है हमें कि हम यहाँ घर बनाएं। एंड इन वन स्वे, और इन वन यानी एक, स्वे इट, और इसके एक ही झटके में, एक ही बहाव में, makes our houses non exist, makes कर दिया, बना दिया, तो ये आपका पॉजिटिव वर्ब्स होता है जहां पे मेक का यूज किया जाता है। लेकिन यहाँ पे ऐसे ही एस क्यों जुड़ा है, क्योंकि present simple tense में तो मेक का मेक्स हो गया, यही पास्ट में होता तो मेड हो जाता, और कंटिन्यूअस में होता तो मेकिंग हो जाता। तो मेक का यूज कब करते हैं, जब आप किसी से कुछ काम नहीं करा रहे हैं, है ना? नहीं, जब कोई आदमी कुछ काम नहीं कर रहा है, कोई उससे कुछ काम करा रहा है, तो उसे हम पॉजिटिव वर्ब कहते हैं, मेक का यूज किया जाता है। तो उसने हमारे घरों को क्या कर दिया, नॉन एग्जिस्टेंट, यानी हमारे घरों को उसने अस्तित्वहीन बना देता है, बना देता है, है ना। एक्चुअली वास्तव में, असलियत में, दिस सी ये समुद्र, इज है अ रियल एक असली, हाइप्रो सॉरी हाइपोक्रेटिक, क्या है, हाइपोक्रेटिक है।
सॉरी हिपोक्रेट है, क्या हिपोक्रेट है? ये मोबाइल में एकदम छोटा छोटा दिख रहा है, आप लोग और छोटा दिख रहा होगा तो आप लोग थोड़ा सा क्या नेट का वो कर ले, क्योंकि इसको मैं जूम करूंगा तो आधा दिखेगा आधा नहीं दिखेगा, तो थोड़ा सा क्या होता है आप लोग को धुंधला भी दिख रहा होगा, तो नेट अच्छा रहा तो क्लियर दिखेगा, ठीक है। तो ये क्या है, हिपोक्रेट है ना, इसका मतलब क्या होता है, पाखंडी, बहुत ही क्या है, पाखंडी है, ढोंगी है, यानी हम बोलते हैं ना कि असली ढोंगी असली पाखंडी, दिखाता कुछ है होता कुछ है, उसे हम हिपोक्रेट कहते हैं। तो इसे आप लिख लीजिए। अब देखिए कई कई पता ना, कई वर्ड english में कई वर्ड ऐसे होते हैं जो बिल्कुल एक जैसे लगते हैं बट उनका मीनिंग अलग होता है, पढ़ते अलग हैं, तो ये वैसे वर्ड में से एक है। क्लियर है, तो इसे ध्यान देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसे भी लिख लीजिए, बस लास्ट पेज बचा हुआ है। तो बोला ये असली पाखंडी है, समुद्र दिखता कुछ है होता कुछ है, ढोंगी है ये। The sea was listening to both the children, है ना, द सी यानी समुद्र, वॉज लिसनिंग सुन रहा था, past continuous tense, to both the children यानी दोनों बच्चों को, बोथ यानी दोनों, दोनों बच्चों को सुन रहा था समुद्र कि मेरे बारे में लोग क्या क्या बोल रहे हैं, ऐसे हूं वैसे हूं। It came in a disguise, it came यानी वो आता है या वो आया, इट यानी ये वो दोनों के लिए यूज करते हैं, पास में ये वो का यूज कर देते हैं, है ना। फिर वो आया, इन यानी में, अ डिस्गाइज, डिस्गाइज का मतलब क्या होता है, बोलते हैं ना बहरूपिया बनकर भेद बदलकर, उसे डिस्गाइज, भेष बदलकर आया। ऑफ अ ब्यूटीफुल गर्ल, एक सुंदर लड़की का रूप लेकर आया, भेष बदल कर आया। She was wearing blue frock, वो है ना अब लड़की बन के तो वह पहनी थी, वेयरिंग यानी पहनना, तो पहनी थी। ब्लू फ्रॉक यानी नीला frock, with blue frills, blue frill, frill यानी क्या होता है, हम जो बोलते हैं ना, आ, इसको क्या बोलना चाहिए, झालर, तामझाम जो होता है ना झालर, उसे फ्रॉक पहनी थी और ऐसे झालर होता है फ्रॉक में, उसे ब्लू फ्रिल के साथ। She said, उसने कहा, अब लड़की का रूप लेकर आ गया समुद्र, और फ्रॉक पहनी थी और नीले रंग का उसमें क्या था, उसमें वो भी था, झालर भी था। वाई आर यू, वाई यानी क्यों, आर यू तुम, है ना, क्या कर रहे हो, क्रिटिसाइजिंग। अब देखिए यहां पे मैंने जो बताया था बिल्कुल इसी को मैंने धोखे से पढ़ लिया था, क्रिटिसाइजिंग लिखा हुआ है, तो क्रिटिसाइजिंग का आलोचना करना, बोलते हैं ना कमी निकालना, गलती निकालना, उसे क्रिटिसाइजिंग कहते हैं। Why are you criticising the sea, समुद्र की कमी क्यों निकाल रहे हो, समुद्र की आलोचना क्यों कर रहे हो। तो रहा हो रहे हो क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि इज एम आर के साथ I N G form, तो रहा है रही है, लेकिन लेकिन सब्जेक्ट के पहले लग गया यू, है ना, तो ये इंट्रोगेटिव बन जाता है, प्रश्नवाचक। देखिए और वाई का भी यूज किया गया है क्योंकि हमें यहाँ पे आंसर देना है, क्यों बोल रहे हैं ना, तो वाई का यूज करेंगे। तो पूछ रहे हैं कि why are you criticising the sea, तुम समुद्र की आलोचना क्यों कर रहे हो? केवल ऐसे लिखा होता are you criticising the sea, तो बस पूछ रहे हैं क्या तुम समुद्र की आलोचना कर रहे हो, तो इसका जवाब हाँ या नहीं भी दे सकते हो, हाँ मैं कर रहा हूँ, हाँ आलोचना कर रहा हूँ, या फिर नहीं मैं आलोचना नहीं कर रहा हूँ, तो केवल ऐसे भी इंटरोगेटिव सेंटेंस बन सकता है। लेकिन डब्ल्यू एच फैमिली का यूज कर, डब्ल्यू एच यानी डब्ल्यू का जैसे हो गया वाई, हु, है ना, एच फैमिली में how, however, तो डब्ल्यू एच फैमिली बोलते हैं। अब वाई का यूज क्यों किया गया? जब वाई का यूज हो गया तब आप समझ जाइए कि हमें इसका आंसर केवल हाँ या नहीं में दे नहीं सकते, हमें पूरा बताना पड़ेगा क्यों कर रहे हैं। Why are you criticising the sea, तुम समुद्र की आलोचना क्यों कर रहे हो? तो भाई हाँ कर रहे हैं, नहीं ये तो जवाब नहीं है, क्यों पूछा पूरा बताना पड़ेगा, भाई ये कारण है वो कारण है। लेकिन यदि केवल ऐसे लिख दे तो भी सेंटेंस गलत नहीं, आर you criticising सी, लेकिन यहाँ पे पूछ बस रहे हैं क्या तुम आलोचना कर रहे हो, तो बोलेंगे हाँ कर रहे हैं, नहीं कर रहे, हो गया खत्म जवाब। लेकिन वाई जुड़ गया तो पूछ रहे हैं क्यों कर रहे हो, तो ये ध्यान देंगे। इंट्रो, इंट्रो, जब इंट्रोगेटिव हम वर्ब, सॉरी सेंटेंस बनाते हैं तब वहां पे हमें ध्यान देना पड़ता है कि क्वेश्चन क्या है, उसके हिसाब से डब्ल्यू एच फैमिली का यूज करें कि नहीं करें। पूछा कि तुम समुद्र की आलोचना क्यों कर रहे हो, कमी क्यों निकाल रहे हो, बुराई क्यों गिना रहे हो? एक्चुअली असलियत में the sea is not to be blame, यानी कि असल में समुद्र का कोई दोष नहीं है। वो बता रहा है समुद्र खुद आके, लड़की क्या बोल रहा है, समुद्र का कोई दोष नहीं है। इट इज काम, ये काम है, काम यानी यहां पर भी काल्म नहीं पढ़ेंगे, एल साइलेंट, काम यानी शांत है ना, क्या है यह शांत है, एंड क्वाइट और चुपचाप है, शांत और क्या है चुपचाप है। एंड इट्स वेव्स और इसकी लहरें, आर यानी है, as beautiful as I am, as beautiful, as यानी की तरह, के जैसे, एज I am है ना, उतनी ही सुंदर है जितनी की मैं, यानी कि मेरी तरह ही, तो एज का यूज किया जाता है। और इसकी लहरें मेरी तरह ही खूबसूरत है। वो लड़की वही समुद्र से लड़की बन के आई थी, बोल रहे हैं इसका समुद्र तो बिल्कुल शांत है, बहुत सुंदर है मेरे जैसे ही। नन्हा सेड, नन्हा ने कहा, how do you know this, तुम ये कैसे जानती हो, ये पूछेंगे तुम ये कैसे जानती हो। द गर्ल सेड, लड़की ने कहा, से कैसे सेड, तो past simple tense. I know, मैं जानती हूं, present simple tense, क्योंकि सब्जेक्ट के बाद वो आपका फर्स्ट फॉर्म का यूज किया, न्यू नहीं लिखा हुआ है, नो, और यहीं पे I knew हो जाता तो मैं जानती थी, ऐसे हो जाता। I knew, मैं सॉरी I know, मैं जानती हूं, दिस यानी यह, because क्योंकि, आई कंट्रोल द वेव्स, मैं लहरों को नियंत्रित करती हूं, लहरों को कंट्रोल करती हूं। I always live in the depth of the sea, मैं हमेशा लिव रहती हूं, इन यानी में, the depth of the sea, समुद्र के गहराइयों में, समुद्र गहराइयों में रहती हूँ। माई अपीयरेंस यानी मेरा जो अपीयरेंस है, मेरा जो बनावट है, मेरा जो दिखावा है, उसे हम अपीयरेंस कहते हैं। क्लियर है?
तो मेरा जो ये जो अपीयरेंस है, दिखावा है, इज ब्लू, मेरा जो है ना नीला है, मेरा, मेरा जो रूप है वो नीला है, बिकॉज क्योंकि, because of the reflection of the blue colour of the sky, because of the यानी के कारण, किसके कारण, reflection of the blue colour of the sky यानी आसमान के नीले रंग की प्रतिबिंब के कारण, परछाई के कारण। मेरा नीला रंग क्यों है, वो बता रहे कि भाई समुद्र का नीला रंग क्यों होता है, क्योंकि आसम-, आकाश के नीले रंग के प्रतिबिंब के कारण मेरा रंग नीला है, ये बोल रही है। Anna was not satisfied with her reply, तो अन्ना वाज नॉट सेटिस्फाइड यानी वो संतुष्ट नहीं था, विथ यानी से हर रिप्लाई, उसके जवाब से वो संतुष्ट नहीं था। ही अगेन सेड, उसने फिर से कहा, हाउ कैन यू से, तुम कैसे कह सकती हो, है ना, दैट की यू आर नॉट क्रूअल, तुम क्रूर नहीं हो। कैसे बोल सकते हो तुम क्रूर नहीं हो, बेरहम नहीं हो। यू बिकेम सो फ्यूरियस, तुम हो गई थी, बिकेम हो गई थी, सो फ्यूरियस अति क्रुद्ध, बहुत ज्यादा गुस्से में फ्यूरियस बोलते हैं, ठीक है। तो तुम इतनी क्रोधित हो गए थी, हो गए थे, विद द स्टॉर्म यानी कि किसके साथ, तूफान के साथ, दैट की यू रेंडर्ड, तुमने क्या किया, रेंडर्ड, यहां पर भी नोट कर लेंगे, रेंडर्ड यानी बना दिया, अस यानी हमें, होमलेस बेघर, तुमने हमें बेघर बना दिया। तुम कैसे बोल सकती हो तुम निर्दयी नहीं हो, बेरहम नहीं हो, तुमने, तुमने तो क्रोध, क्रोध में आकर, गुस्से में आकर हमें बे-, बेघर बना दिया। तो रेंडर्ड का मतलब होता है बना दिया, बना दिया, ऐसे यूज करते हैं। तो ये भी लिख लेंगे। यू स्वालोड, तुमने क्या कर लिया, स्वालोड, तो स्वालो यानी निगलना, तो उसी का सेकंड फॉर्म स्वालोड, तो तुमने निगल लिया। So many of our boats, हमारे बहुत सारे नाव को, सो मेनी बहुत सारे, आवर यानी हमारे, बोट्स यानी नावों को, विच वर लाइंग, जो on the sea shore, lying यानी होता है पड़ा होना, उसे लाइंग कहते हैं, झूठ बोलना भी लाइंग होता है, पड़ा होने को लाइंग कहते हैं। जो पड़े हुए थे ऑन यानी पर, द सी शोर, सी शोर यानी समुद्र के किनारे पर, जो समुद्र के किनारे हमारे नाव पड़े हुए थे उसे तुमने निगल लिया। द सीगल सेड, अब बस थोड़ा सा बचा है, तो वो जो समुद्र की लड़की थी, है ना, समुद्री कन्या बोलना चाहिए, उसने कहा this storm is not in my control, ये आंधी, ये तूफान मेरे नियंत्रण में नहीं है, मेरे कारण नहीं आता, मेरे नियंत्रण में नहीं है, मेरे काबू में नहीं है। एक्चुअली असलियत में, when the winds become strong, जब विंड्स यानी हवाएं बिकम हो जाती है स्ट्रांग, जब हवाएं तेज हो जाती हैं, एंड ब्लो, ब्लो यानी बहती है, उसे ब्लो बोलते हैं, ठीक है, at such a high speed, such यानी इतने तेज रफ्तार से, दैट की इट बिकम्स, ये बन जाती, हो जाती है अनकंट्रोलेबल। अनकंट्रोलेबल, कंट्रोलेबल यानी जिसे हम नियंत्रित कर सके, अनकंट्रोलेबल यानी होता है अनियंत्रित, बेकाबू जिसे, है ना। और इसकी तेज गति से चलने के कारण वो बेकाबू हो जाती है। My waves also become strong and stormy, मेरी लहरें भी क्या हो जाती है, strong, sorry strong and stormy, वो भी बहुत ही मजबूत, स्ट्रांग है ना, मजबूत या तेज भी बोल सकते हैं, एंड स्टॉर्मी और तूफानी हो जाती है। यानी मैं नहीं होती, हवा इतनी तेज है, इतनी तेजी से बहती है कि मेरी लहरें भी हवा के कारण बहुत ही तेज और तूफानी हो जाती है। एंड दे नोबडी, और फिर, और देन, सॉरी देन यानी फिर या तब, नोबडी यानी कोई भी नहीं, कैन यानी सकता है, स्टॉप यानी रोक सकता है, कैन के साथ वो आपका फर्स्ट फॉर्म लगता है। The storm except the wind, except यानी होता है के अलावा, द विंड्स यानी हवा के अलावा और कोई भी उसे नहीं रोक सकता। इफ द विंड्स, यदि हवाएं, है ना, चेंज देयर स्पीड, अपनी स्पीड यानी गति को बदलती है, और डायरेक्शन या दिशाओं को, the storm is also turn to that side, the storm यानी आंधी, इज ऑल्सो वो भी, टर्न बदलती है, टू दैट साइड उस ओर, टर्न यानी मुड़ना भी होता है, उस ओर, उस ओर मुड़ जाती है। क्लियर है, मुड़ गई, सॉरी टर्न मुड़, मुड़ जा, मुड़, मुड़ गई थी, मुड़ गई थी, ऐसे हो जाता है। तो ये वही बोल रहा है, वही बोल रही है कि भाई जब हवा अपने स्पीड और दिशा को बदलती है तो जो आंधी है वो भी किस में बदल जाती है, अपने दिशा को वो भी बदल लेती है। हवा का पूरा दोष है, हमारा दोष नहीं होता है। अन्ना एंड नन्हा वर सेटिस्फाइड, अन्ना और नन्हा क्या हो गए थे, संतुष्ट हो गए थे। विथ हर आंसर, उसके जवाब से। They bid her good bye, है ना, तो उन्होंने बिड हर गुड बाय यानी होता है उन्हें हम क्या बोलना चाहिए, बिड हर गुड बाय का मतलब होता है विदा लेना, उसने उनसे विदा ले ली। एंड वंस अगेन, और एक बार फिर, स्टार्टेड शुरू किया, प्लेइंग यानी खेलना, ऑन द सी शोर, समुद्र के किनारे खेलना शुरू किया। दे सॉ, उन्होंने देखा, दैट की ऑल द फिशरमैन, सभी मछुआरे, वर बिजी, व्यस्त थे, इन, इन यानी में, रिकंस्ट्रक्टिंग, रिकंस्ट्रक्टिंग, कंस्ट्रक्ट यानी क्या होता है, निर्माण करना, तो रिकंस्ट्रक्टिंग मतलब होता है पुनर्निर्माण करने में, देयर हाउसेस, अपने घरों के पुनर्निर्माण करने में, यानी फिर से बनाने में वो बिजी हो गए थे, व्यस्त हो गए थे मछुआरे। तो देखिए स्टोरी में आप बोलेंगे सर ये क्या बात हुई, स्टोरी में आखिर बताना क्या चाह रहा है। एक्चुअल में स्टोरी में बहुत गहराई छिपी हुई है। स्टोरी में ये कहा गया है कि हम जिसे दोष देते हैं हमें लगता है कि इसका ही दोष है, एक्चुअल में जरूरी नहीं है वास्तविक में कि उसका ही दोष हो। हम कभी किसी ने हवा को दोषी नहीं कहा होगा। अगर समुद्र से, है ना, कभी भी सुनामी आती है, भूकंप वगैरह आता है, तो कभी भी जब पूरे सब तब तहस नहस हो जाते हैं, उड़ीसा हो गया है ना, जापान में हो गया, बहुत सारी जगह आपने देखा होगा जहाँ पे तहस नहस हो जाते हैं, पूरे घर बर्बाद हो जाते हैं, घर और लोग बर्बाद हो जाते हैं, वहाँ के संपत्ति नष्ट हो जाते हैं, है ना, तब क्या करते हैं, सब किसे दोष देते हैं, उस जो समुद्र से उठने वाली जो तूफान है, समुद्र की लहरों को, कि आपके कारण हमारे पूरे घर बह गए, नष्ट हो गए पूरे। लेकिन एक्चुअल में दोष क्या समुद्र का है? बिल्कुल भी नहीं है। वो तो समुद्र का दोष रहता तो समुद्र तो हमेशा ही है, वो हर बार डुबा देता आप लोगों को। समुद्र का दोष नहीं है। जब वो तेजी से जो हवाएं चलती है, जो तूफान चलती है, उससे उनकी जो लहरें हैं वो और भी तेजी से बहने लगती है। समुद्र की लहरें जो यहाँ तक आती थी वो अब और ऊंची उठने लगी और अब वो बढ़कर यहाँ तक आने लगी। आपका घर यहाँ पर है लोगों का, सोचे कि समुद्र का, समुद्र का जल तो यहीं तक से वापस चले आता है, घर बना लिए, बहुत सुंदर है, नीला है, आकर्षित है, मछली पकड़ेंगे, ये है वो है। बट जब तेज हवाएं चलती हैं तो वो पूरे के पूरे घर को बहा के ले जाती है। उसकी मजबूरी है, क्योंकि जब हवाएं उसको नियंत्रित करती हैं उनकी लहरों को। लेकिन हम दोष किसे देते हैं? अरे समुद्र ने हमें डुबा लिया, हमारे घर को डुबा लिया। बट आप वहीं पे रह रहे हैं, जो लोग वहाँ पे रह रहे हैं वो क्या करते हैं, वो लोग ही आप देखेंगे उसी समुद्र से मछलियाँ पकड़ रहे हैं, उसी समुद्र से उनका जीवन यापन कर रहे हैं, अपना जीवन यापन आजीविका चला रहे हैं। तो जब आप उससे ही अपना ज़िंदगी चला रहे हैं तो भाई कभी-कभी ऐसे आंधी तूफान आ गए जिससे आपके घर नष्ट भी हो गए, तो आप उसे दोष कैसे दे सकते हैं? आपकी ज़िंदगी तो उसने ही संवारा है ना। तो ये उनकी गलती नहीं है, वो तो आपको सब दे रहे हैं, मछलियाँ दे रहे हैं और बहुत सारी कौड़ी हो गए, सीपी और रत्न हो गए, बहुत सारी चीज़ें, मोतिया वगैरह सब वहीं से निकाल रहे हो आप। तो यहाँ पे यही कहा गया कि हमें लगता है कि दोष सामने वाले का है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि दोष उनका ही हो, उसके पीछे किसी का, किसी और का हाथ हो सकता है। तो इतनी बड़ी मोरल, इतनी बड़ी यहाँ पे रहस्य छिपा था स्टोरी में, और जिन्हें नहीं पता है वो बस सोचेंगे कि सर ये क्या कहानी हुई, सर कहानी में तो ऐसे से हुआ। लेकिन वर्ड आपको बहुत सारे यहाँ पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट वर्ड आपको मिले होंगे, नहीं नहीं 20-25 ऐसे वर्ड मिले जो आपने सुना भी नहीं होगा, सुना भी उससे मीनिंग नहीं पता होगा, है ना। ये तो हो गया। स्टोरी में कितनी गहराई वो आपको बाद में पता चला। बोलेंगे सर समुद्र ने आके कहा कि मेरी गलती नहीं, हवा की गलती है, बच्चे मान गए। अब क्यों मान गए, देखिए उसकी, उसका कारण भी आपको बता दिया हूँ और इसका मोरल भी आपको समझा दिया हूँ कि हमें लगता है कि गलती सामने वाले की, ये हमेशा जरूरी नहीं है, उसके पीछे किसी और का हाथ हो सकता है। जैसे यहाँ पे समुद्र की गलती नहीं थी, उसके पीछे उस तेज हवाओं का हाथ था जिसके कारण, है ना, आंधी तूफान आई और उसका घर, उनके नाव सभी बह गए। और लोग दोष किसे दे रहे हैं? समुद्र ने हमें तबाह कर दिया, समुद्र को, समुद्र पर दोषारोपण कर रहे, उस, उस पर इल्जाम लगा रहे हैं, बट ऐसा है नहीं। तो भाई ये थी स्टोरी की मोरल। तो आप लोग भी कभी आपको कोई नुकसान पहुंचा रहा है या किसी के द्वारा आपको नुकसान पहुंच रहा है ना, तो थोड़ा सोचिए कि एक्चुअल में नुकसान पहुंचाना चाह रहा है, क्या जानबूझ के पहुंचाना चाह रहा है, क्या इसके पीछे कोई कारण है, क्या अपने आप को बुरा दिखाना चाहता है, या कुछ भी रीज़न है, एक बार जरूर सोचे और इस समुद्र की तरह आप उसे भी दोषी न ठहराएं। जरूरी नहीं कि उसी की गलती हो, है ना। तो ये भी हो सकता है। तो ये थी आज की स्टोरी, ये थी आज की मोरल। यहाँ पर हमने देखा कि बहुत सारे हमने नए नए वर्ड्स, है ना, यहाँ पे देखिए रिकंस्ट्रक्टिंग हमने देखा, अनकंट्रोलेबल, ये तो आपको पता है अनकंट्रोलेबल जो हम कहते हैं, है ना। उसके अलावा आप तो सब में पेंसिल का निशान लग गया तो मुझे दिख भी नहीं रहा है। स्वालोड हमने देखा, रेंडर्ड हमने पढ़ा है ना, और इसके अलावा आपने देखा अपीयरेंस, ये तो आपको पता रहा होगा इससे पहले। और हमने यहाँ पे फ्रिल्स पढ़ा जो झालर होता है, है ना। इसके अलावा आपने और भी बहुत सारे वर्ड जो लोलिंग लिखा हुआ था वहाँ पे पढ़ा है ना, डिवॉवर हमने देखा था, डिवास्टेटिंग हमने देखा, डिवास्टेटिंग जिन्हें हमने कहा था, है ना। और भी बहुत सारे वर्ड थे इसके पहले, जैसे वेकेटेड हमने पढ़ा, डिवास्टेटिंग तो मैंने बता दिया था आपका, लिटरल पढ़ा। और यहाँ पे हमने इसके पहले देखा था कि फोरकास्ट हमने देखा, साइक्लोनिक हमने पढ़ा था, इसके और पहले हमने जो कौड़ी था उसे हमने पढ़ा था, है ना। सी शेल्स होता है वो आपको पता भी रहा होगा, तो स्ट्रक हमने पढ़ा, कोस्टल रीजन हमने पढ़ा, क्षेत्र को रीजन कहा जाता है, लोलिंग तो ये हमने पढ़ लिया था। तो देखिए कितने सारे न्यू वर्ड्स आपको यहाँ पे मिले। तो स्टोरी में यही होती है, आपको बहुत सारे नए नए वर्ड्स सीखने को मिलते हैं, सही प्रोनाउंसिएशन पता चलता है आपको, उसका उच्चारण पता चलता है, उसकी मीनिंग पता चलती है, कौन सा tense है, वर्ब का कौन सा फॉर्म है, ये समझ आता है। और सबसे बड़ी बात है कि स्टोरी से आपको बहुत ही अच्छा मोरल मिलता है। तो आज की मोरल कैसे लगी, आज की स्टोरी कैसे लगी, प्लीज़ आप लोग कमेंट जरूर किया करें कि आपको पसंद आती है कि नहीं आती, समझाने का तरीका और फ़ायदा हो रहा है कि नहीं। अगर बिल्कुल हो रहा है तो कमेंट कीजिए, नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इन सभी का पीडीएफ आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दूंगा, vishnu ATP सर्च कीजिए टेलीग्राम में और वहाँ पे आप लोग ज्वाइन हो जाइए फ्री में, और आपको पूरा पीडीएफ फ्री में मिल जाएगा। उसे आप लोग डाउनलोड करके आप खुद से ट्रांसलेशन करके देखिए कि सर ने समझाया था, मुझे कितना समझ आया, समझ पा रहा हूँ कि पा रही हूँ, आप लोग देख लेंगे, आपको जरूर फायदा मिलेगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।